दोस्तों, किसी फेरी वाले या सब्जी वाले की तरह कोई आपके दरवाजे पे आए और बोले कि क्या आपके पास चना है? अगर है तो मैं आपको आंखों के सामने एक बेहतर गुणवत्ता के साथ आपको सत्तू निकाल के दूंगा। और आ, सत्तू निकालते हैं और उसके बदले में उसे हम पैसा चुकाते हैं और यही एक बिज़नेस का जन्म होता है। और देखिए, बहुत ही मामूली बिज़नेस है, लेकिन आ, इस बिज़नेस से आप चाहें तो 500 से हज़ार रुपये आराम से दिन में कमा सकते हैं एक छोटी सी मशीन से, जो कि अपने बाइक या फिर किसी भी गाड़ी पर ये अगर कसवा लेते हैं और आप घर घर घूम करके चना का सत्तू हो या फिर दाल का बेसन हो और भी जो चीज़ें पीसने वाले हैं, आप दरवाजे पे जाके इस चीज़ को करके आंखों के सामने दे सकते हैं। तो आज हम बहुत सारे बात करेंगे यहाँ पे। मैं आया हूँ gurunanak enterprises में, फिर से स्वागत कर ले सिदक जी का। सिदक जी भाई क्या कमाल है, बहुत प्यारी मशीन लेके आए इस बार, कहाँ कहाँ से खोज के लाते हैं। और चलिए स्क्रीन पर आपका स्वागत है।
सर आपका भी स्वागत है और आप इस सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है हमारी दुकान पे।
जी देखिए, एक सत्तू वाली बाइक वाली सत्तू मशीन की पिछला वीडियो जो है हमने वैसा बनाया था, लेकिन उसके मुकाबले ये जो है बिल्कुल देखने में ही लगती है कि एकदम नई वैरायटी की है, नया अपडेट, नया सुंदर लुक के साथ। और अभी तो टेम्पोररी हम लोगों ने इसे किसी तरह टेबल पर किया है, लेकिन ये शायद कसी जाती है जी।
ये गाड़ी पे बंधाएगी सर।
तो चलिए, ये बिल्कुल पल्वराइजर की तरह दिख रही है सर, पल्वराइजर ही है, उसी का छोटा बच्चा।
सर ये पल्वराइज़र ही है, पल्वराइज़र है, छोटा बच्चा।
<laughs> क्या बात है। और चलिए सर, इसमें कौन सा इंजन वगैरह का इस्तेमाल होता है और कैसे ये ये जो चैम्बर वगैरह है इसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
सर अभी जो आप ये सामने जो मशीन देख रहे हैं ये स्वराज के इंजन पे कसी हुई है।
हम्म हम्म हम्म
इसमें हम लोग स्वराज का, एवरेस्ट, हार्वेस्ट का, किसान का कोई भी इंजन कर सकते हैं।
हम्म अच्छा, कितने एचपी की है?
साढ़े सात एच पी का इंजन है सर।
साढ़े सात एचपी की है।
एक घंटे में इसकी तेल खपत की बात करें तो 800 ग्राम तेल खपत लेगा।
अच्छा, पेट्रोल, हाँ।
अगर 800 ग्राम तेल खपत की हम लोग बात, पेट्रोल 800 ग्राम तेल लेगा और इसको पीसने में आप मेरे ख्याल से अभी आपके सामने मेरे ख्याल से 250 ग्राम हमने डाला होगा, एक मिनट के अंदर भी नहीं लगा, एक मिनट भी नहीं लगा होगा उस
जी। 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 आपने डाला निकला और जो कसम से बता रहा हूं इतनी फाइन क्वालिटी और क्या टेस्ट भाई, जबकि छिलके के साथ, जी।
छिलके के साथ। सर जैसे पहले वाले मैं बताता हूँ कि क्या होता था कि पहले वाली जैसे ये जो मशीन है ना, इसमें क्या परेशानी थी कि हमने मशीन के इंजन चालू किया, इंजन चालू किया, हम लोग को क्या होता था ना, पत्थर को कसना पड़ता था कि धीरे धीरे जाके कसेंगे तब जा करके वो आपस में पास आएगा और सत्तू महीन होना शुरू होगा।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
लेकिन इसमें क्या है कि ऐसा कुछ करना नहीं है, इसमें बस चाल डालिए और जाली लगी हुई है, हो जाएगा।
जी।
लेकिन
जी, अभी थोड़ा सा हमने डाला था, यही वाला है ना सत्तू सर?
जी जी अभी वही वाला है सर, ये आप देख सकते हैं ना, ये देखिए, ये देखिए,
क्या बात है भाई, बहुत जरा सा हाँ पाउडर की तरह एकदम इसकी सोनापन जो स्वाद है ना कमाल की थी।
ये तो आपने हमने खुद टेस्ट किया, अभी समझ में आ ही रहा है।
जी जी, बहुत बहुत स्वादिष्ट। और अभी आग के सामने भी हम लोग करेंगे तो थोड़ा सा, हाँ क्या बता रहे थे सर?
जी जी हाँ, जैसे पत्थर वाली में क्या होता था ना कि उसके अंदर जो छिलके हैं ना साथ में है ना रगड़ा जाते थे, लेकिन देखिए अभी हमने एक डेमो किया था, इसमें एक खासियत देखिए ये है, देखिए जितने भी छिलके हैं ना सर, जितने भी छिलके थे वो देखिए आपके यहीं पर रह जाएंगे।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। जी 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 जी।
देखिए ये देख रहे हैं, ये सारा छिलका जमा किया हुआ है, ये देखिए तो ये इसके अंदर भी सत्तू निकलेगा, लेकिन ग्राहक को क्या होगा ना कि खसखस की जो दिक्कत आती थी ना पहले, जो सत्ते का पानी पी रहे हैं, सत्तू इस्तेमाल कर रहे हैं, जो थोड़ा थोड़ा खसखस था, वो इस मशीन में नहीं आएगी।
हम्म। जी अच्छा, जी। हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
फिर अब लोग कहेंगे ये जो चना है इसके अंदर थोड़ा सत्तू है बर्बाद हो जाएगा।
अच्छा।
सर बर्बाद एक पैसे का नहीं होगा।
हम्म हम्म।
ये जो जाली है, इस जाली को हम छन्नी के ऊपर डालेंगे और उसको चाल देंगे, जिसमें से ये छन्नू अलग हो जाएगा और फिर से हम लोग मशीन फिर से काम में ले सकते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा। ओ मतलब यही वो जो चोकर जैसे बोलते हैं।
चोकर होता है, ये चोकर में अलग से बिकेगा सर, लेकिन उस वाले में ये बिकता नहीं था।
<laughs> जी जी।
और ये सत्तू और इसका सत्तू दोनों में कंपेयर करेंगे ना तो ये सत्तू थोड़ा महंगा बिकेगा।
हाँ हाँ। नहीं सही बात जी। ये बहुत अच्छी क्वालिटी है।
ये ऐसी क्वालिटी है सर, इसको बोल सकते हैं कि पैकिंग करके बेच लो।
हम्म। जी बिल्कुल। इसको पैकिंग करके भी बेच लो, घर घर जाके आप दुकान पे रख लो, दुकान पे भी आप इस चीज़ को रख सकते हैं और वहाँ से आप निकाल सकते हैं। बहुत शानदार है। इसमें भी लगे हुए हैं जो बीटर बोलते हैं ना सर।
जी फोर ब्लेड में है सर, दाता लगे हुए हैं, जाली लगी हुई है, बिल्कुल पलराइजर सर, ये मिनी पलराइजर है मान लीजिए, स्टील की चैम्बर है सर।
हम्म। जी बिल्कुल पल्वराइजर की तरह। और ये स्टील की है चैम्बर। वाह क्या बात है। चलिए तो आँख के सामने थोड़ा सा डेमो करते हैं सर।
सर एकदम इस बार आप ही चालू कीजिए, हमने तो एक बार चालू कर दिया, एक बार आप कीजिए।
जी आ, हाँ हम ही चालू कर दें। बाप रे। चलिए ठीक है सर, चलिए देखते हैं ट्राई करके। इसको खींचना पड़ता है, कहाँ से चालू? बटन वाली तो है नहीं।
बस एक हैंडल, एक हैंडल है सर।
अच्छा तो फिर इसको चैम्बर को लगाइए, कोशिश करते हैं।
ये देखिए हैंडल चैम्बर ऐसे लगा देना है, इसको ऐसे बंद कर देना है,
जी जी जी। चलिए मशीन वालों के साथ रह रह के ना हम भी लगता है कि एक्सपर्ट बन जाएंगे एक दिन।
ये लॉक हो गया। अब आप इधर आ जाइए और सर कुछ करना नहीं है।
जी क्या करना होता है? यहाँ से खींचना होता है।
जी जी खींचना है और इसको पहले एक बार हाथ रखना पड़ेगा ताकि आपके तरफ ना आ जाए।
अच्छा अच्छा ठीक है, तो आप हाथ रख लिए, हम खींचते हैं। रेडी करूं?
चलिए देखिए पहले है ना यहाँ पे ऑन बटन है, इसको ऑन कर लेते हैं।
जी हम्म ठीक है।
यहाँ पे आप हमारी मशीन का चोक दिया हुआ है, शुरुआत में चोक ले लेंगे, जैसे ही इंजन चालू हो जाएगा चोक को बंद कर देंगे।
हम्म ठीक है। हम्म अच्छा स्टार्ट करें?
चलिए चलिए शुरुआत करिए एकदम सर,
चलिए भाई, पहली बार कोई मशीन इस तरह से मैं चालू करूंगा, देखता हूँ स्टार्ट कर पाता हूँ कि नहीं एक बार में।
एकदम
तो सियावर रामचंद्र की जय।
जय।
वाह क्या बात है, एक बार में स्टार्ट हो गया।
चलिए सर अब तो आपका स्टार्ट हो गया।
सॉलिड।
अब
और ये जो हिल रहा है सर, कस देंगे तो हिलेगा नहीं, ये तो टेबल पे है इसलिए वाइब्रेशन है।
सर ये जैसे टेबल पे रखा हुआ है डेमो के लिए है, अगर ये ज़मीन पे भी रखा रहेगा तो कम हिलेगा, गाड़ी में अगर फ्रेम बांधा रहेगा तो और कम हिलेगा।
जी जी। तो नीचे ट्रे लगाना पड़ेगा ना सर?
जी सर एकदम ट्रे लगाना पड़ेगा।
ट्रे लगाइए। और यहां से डालूं क्या?
डालिए ना, डालिए
देखिए भाई, यहां से मैं डालने की कोशिश कर रहा हूं, थोड़ा सा गिरेगा नीचे, बर्बाद भी हो सकता है। थोड़ा हाथ लगाएंगे सर।
डालिए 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 पूरा डालिए।
हाँ, ये डेमो दिखाने के लिए थोड़ा सा जु, जुगाड़ वाला है। वाह क्या बात है। देखिए वो एक्चुअली स्लिप कर रहा है नीचे से, इसको दाबना पड़ेगा।
नहीं एक्सले हम लोग को एक्सेलेरेटर और मतलब कैसे गाड़ी में कैसे होता है वैसे ही मिलाना पड़ेगा, हो जाएगा सर, कोई दिक्कत नहीं सर।
हाँ अच्छा जी जी जी। अच्छा चलिए फिर से स्टार्ट करना पड़ेगा क्या सर? तो भाई माल डालने की भी सेटिंग होती है, तो अगर वो ठीक से नहीं डालेंगे तो हो सकता है बंद हो जाए।
चलिए हम्म
तो फिर से स्टार्ट करते हैं इसको। चलिए वाह, एक बार में स्टार्ट हो जा रही है सर। चलिए इसको पकड़ लेता हूँ
चालू कीजिए सर, डालिए।
जी, फिर से डालूं?
हम्म
चलिए देखिए यहाँ पे फिर से डाल रहा हूँ, धीरे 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 धीरे। ओहो एक्चुअली दुकान पे उतना व्यवस्था रहता नहीं है, ये तो ज़बरदस्ती मैं डेमो करा रहा हूँ।
डाल दीजिए
चलिए डाल दिया, ओहो चलिए। और देखिए वहां पे नीचे सत्तू आ रहा है, क्या बात है। थोड़ा सा हाथ जरूर गंदा होगा लेकिन देखते हैं। जी बंद करिए सर। चलिए ये देखिए, क्या बात है।
सर इसमें ये खासियत है कि कभी मान लीजिए आपकी मशीन जैसे कैसे हमारे से माल ज़्यादा गिर गया,
हम्म जी जी सर रहने दीजिए सर, गंदे हो गए सब लोग।
अगर मान लीजिए माल आपका अंदर ज़्यादा गिर भी गया तो ये नहीं होगा कि आपका सत्तू मोटा निकल जाएगा।
हाँ जी हम्म
पत्थर चक्की में क्या होता है कि अगर माल ज़्यादा गिर जाए या दाब हल्का कम रह जाए तो सत्तू मोटा हो जाता।
जी हम्म जी सत्तू की क्वालिटी बहुत बेहतरीन है सर जी, बिल्कुल देख सकते हैं आप।
ये देखिए अभी माल ज़्यादा गिर गया था ना, ये देखिए।
हाथ तो गंदा हो ही चुका है, दिखाऊं आपको, देखिए एकदम बिल्कुल एकदम महीन, और इसकी जो खुशबू है, हाँ हाँ क्या बात है, एकदम ओरिजिनल लिट्टी वाली जो सत्तू जो भरते हैं ना, अगर उसमें भर के खा लेना तो सही में भाई गजब हो जाएगा।
जी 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 जी
तो कमाल का मशीन है। और सर इसके इंस्टॉलेशन जो है वो क्या कहीं बाइक वगैरह पे कसने के लिए क्या उसका प्लेटफॉर्म बनवाना पड़ेगा?
जी जी सर कुछ प्लेटफॉर्म नहीं बनाना, ज़्यादातर ये जो मशीन है ना टीवीएस का जो हैवी ड्यूटी लूना आता है उस पर आती है, तो पीछे ऐसे फ्रेम खाली रहता है।
हम्म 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 अच्छा, क्या वजन रहता होगा इसका टोटल?
सर इसका वजन मुश्किल से बीस किलो है, पहले वाली मशीन पैंतीस किलो थी, जिसको ले जाने में थोड़े वजन भी हल्का हो गया, काम भी आसान हो गया।
बीस किलो। और वजन भी हल्का हो गया। हम्म जी
पहले वाली में हम लोग पहले जाकर के पहले मिलाते थे कि महीन करना है कि नहीं करना है।
हम्म हम्म
ये आप देख सकते हैं कहीं भी खरीदो, चालने की भी जरूरत नहीं है।
हम्म और ये अभी एक किलो चना था ना सर?
आधा किलो था सर, मेरे ख्याल से मुश्किल से हमको समय नहीं लगेगा, ये एक मिनट उतना भी नहीं लगेगा मेरे ख्याल से पीसने में।
आधा किलो था जी। क्या मतलब अगर कोई पाँच किलो चना भी दे दे तो कितनी देर में निकाल देगा सर ये?
अगर हम अगर अगर हम रोज़ चलाएंगे तो सर मुश्किल से दो मिनट तीन मिनट, बहुत फास्ट पीसती है।
दो मिनट तीन मिनट पीस देगा, बहुत फास्ट पीस रही है। वाह क्या बात है, तो इंतजार भी नहीं करना पड़ेगा। और खास करके तो इसमें और क्या क्या सर, मतलब जनरली चना डालें या फिर मकई वगैरह भी?
जैसे देखिए ये सर मशीन इंजन पे चल रही है जो तेल खा रही है।
हम्म हम्म
ये मशीन केवल आपको बेसन और सत्तू में ही ज़्यादातर कारगर रहेगी, क्योंकि ये अनाज
जी जी। और आजकल वो ट्रेंड भी चल रहा है ना सर, गली गली पूछते रह, भी रहते हैं, गाना बजा बजा के जाते हैं और वो लोग कर रहे हैं।
जी जी जी
वो वाला मशीन मैंने देखी है, लेकिन ये अभी तक नहीं देखी थी।
ये वो उसी की ये अभी का उसका एडवांस मॉडल आ गया सर।
क्या बात है, बहुत बढ़िया सर, इससे अच्छा खासा रोजगार जनरेट कर हो सकता है भाई। तो क्या इसका खर्च वर्च क्या पड़ेगा सर?
सर खर्च के लिए दिए गए नंबर पर संपर्क करना पड़ेगा, डिस्क्लोज नहीं करेंगे सर रेट।
अच्छा डिस्क्लोज नहीं करेंगे, लेकिन जो भी हो शानदार मशीन सर आपने लाया है और कहीं कोई लफड़ा नहीं है।
जी जी
और तेल की खपत क्या होने वाली है?
सर 800 ग्राम में एक घंटा चलेगी लगातार, एक घंटे में मिनिमम 25 किलो सत्तू तो आराम से पीस लेंगे हम लोग, आराम से पीस लेंगे।
हम्म हम्म आराम से पीस देगी जी।
और पैसे पहले पत्थर चक्की में क्या होता था, चाल के देना पड़ता था, इसमें चालने की जरूरत नहीं है, इसमें चोकर अलग हो गया।
हम्म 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 हम्म
हमने चलाया, देखिए यहाँ सारा चोकर यहाँ पे इकट्ठा कर गया हमने, तो हम चाहेंगे तो उससे भी आटा सत्तू बाद में निकाल सकते हैं और उसको चोकर अलग करके बेच सकते हैं।
जी जी हम्म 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 जी जी सही बात है।
देखिए ये देखिए सारा का सारा ये चोकर जो चने के छिलका है, ये देखिए चोकर हो गया।
तो चोकर तो सर आपका हो गया।
सर इसको चालेंगे ना तो सत्तू अलग निकलेगा, लेकिन ये होगा कि आपका ये मिक्सिंग नहीं हुआ कभी।
हम्म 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 हम्म
तो जो ग्राहक अगर जो भी इसको सत्तू या फिर लिट्टी में इस्तेमाल करे, चाहे सत्तू पानी पिए, उसको खसखस नहीं आएगा गले में कभी भी।
हम्म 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 सही बात है।
ये बेनिफिट हो गया सर।
हाँ अच्छा सर, ऐसे क्या पिसाई लेते हैं चना की, सत्तू बनाने की?
सर देखिए, अगर सही बात करें तो ये यहाँ पे पटना में अस्सी रुपये किलो मिल रहा है भूंजा हुआ चना छिलका उतार के, ये छिलका के साथ है।
हम्म। अच्छा।
गांव में तो और सस्ता होगा। ये चना लेंगे, अगर छिलका उतार के लेंगे तो उनको ये भी चीज़ नहीं है करना पड़ेगा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
छिलका उतारा अगर अस्सी रुपये लेंगे, मेगा से एक सौ बीस रुपये से लेकर दस रुपये किलो बिकता है।
जी।
जी
पिसाई क्या लेते होंगे, अब कुछ आइडिया है?
सर, ये पिसाई के लिए नहीं, लोग चना लेके ही चलते हैं, चना लेके ही चलते हैं, अपना ही चना पीस करके लोगों को सत्तू देते हैं।
अच्छा, चना लेके ही चलते हैं। अच्छा, सत्तू देते हैं।
जी जी।
अच्छा, तो सही बात है। तो वो लोग जो चोकर निकलती है तो वो चोकर के भी अपना भाव वो लगा के दे देंगे।
सर चोकर अभी जानवर में आराम से मेगा से पंद्रह रुपये किलो या बीस रुपये किलो चल ही रहा होगा, उससे कम तो नहीं हो।
हम्म हम्म जी। मतलब अ, सर ये कहना चाह रहा था कि अब अब दाम तो मुझे पता नहीं है, लेकिन अगर मान लीजिए इससे रोजगार हम खड़ा करें तो प्रतिदिन चाहें तो कितना कमाई कर सकते हैं? पाँच सौ रुपया, हजार रुपया तो बना सकते हैं।
सर 500 से हज़ार रुपया बनाना कोई बड़ी बात नहीं है। अगर कोई आदमी घूमता है, बढ़िया जगह जाता है, अगर उनके ग्राहक लगते हैं तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं आएगी सर।
जी। जी। जी।
500 से हज़ार रुपया कोई बड़ी चीज़ नहीं इससे कमाना।
वाह, क्या बात है। और
और सर इसमें रही बात सर्विस की कर लें तो पहली वाली मशीन में दिक्कत क्या आता था, स्प्रिंग खराब हो गया, बेरिंग खराब हो गया, पत्थर कूटना है, पत्थर घिस गया, इसमें कुछ नहीं घिसेगा, ये ब्लेड घिसेगी दो से तीन साल के बाद हमसे नई ब्लेड ले जाइए।
हम्म हम्म। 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 हम्म हम्म। हम्म हम्म। इसके हर पार्ट्स आपको आपके पास अवेलेबल है ना?
सर पार्ट्स अवेलेबल हैं, इसमें सर्विस ही नहीं है।
हाँ।
इस वाली में तब भी सर्विस थी, इसमें कोई सर्विस नहीं है।
हम्म हम्म। अच्छा।
ये भी सुविधा है सर एकदम।
हम्म। क्या बात है। चलिए बहुत बढ़िया सर, बहुत बहुत शुक्रिया। और भाई देखिए जो एक्यूरेट प्राइस है इसकी, उसकी डिटेलिंग के लिए कृपया कॉल कर लें। अ, मशीन जो है यहाँ पे सामने हमने देखा काफ़ी अच्छी है, तुरंत यहाँ पे डालने की इतनी फास्ट है और इतनी बेहतरीन पिसाई कर रही है जिसका लाजवाब है ये भाई। जी।
सर आपके अलावा जो भी कस्टमर लेने आएंगे वो अपना चना लेकर के आए आधा किलो, उनको पीस करके दिखा करके दे जाएंगे सर, कोई दिक्कत नहीं है,
जी। यहीं पीस लें। <laughs> क्या बात है, सही बात है, वो तो खड़े खड़े यहीं पे हो जाएगा।
एकदम हो जाएगा सर।
चलिए सर, बहुत बहुत शुक्रिया ऐसी जानकारी देने के लिए। और इस तरह की जब भी मशीन लाएं, छोटे-छोटे उद्योग काफ़ी जो कम पैसा है जिनके पास, वो ऐसे मौके की तलाश में रहते हैं जहां से वो कुछ रोज़गार क्रिएट कर सके।
जी सर।
तो इस तरह बाइक पे सेटअप करा के, अपने शॉप पे सेटअप करा के आप अच्छा खासा इनकम जनरेट कर सकते हैं। फिर अगली मशीन जब सिद्दक जी लाएंगे फिर हम उसकी भी वीडियो बनाकर आपके सामने लाएंगे। मिलते हैं बहुत जल्द नए एपिसोड में नए मशीन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।